om shanti. आज 18 मई है, तो आइए सुनते हैं आज मीठे प्यारे बाबा की साकार मुरली के मुख्य 8 पॉइंट्स। आज बाबा ने पूरी मुरली योग पर चलाई है। बाबा ने कहा तुम बच्चों को बाबा से बहुत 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 प्यार करना है। और कई बार बाबा ने आशिक माशूक का भी एग्जाम्पल दिया कि जैसे उन्हों को एक दो की याद हमेशा रहती है, नेचुरल रहती है, तो तुम बच्चों को भी इसी तरह से स्वयं को चेक करना है कि कितना बाबा की याद हमारे अंदर नेचुरल रहती है। तो पहला पॉइंट है, बाबा ने कहा मूल बात है सतो प्रधान बनने की। हम बाबा से योग किस लिए लगा रहे हैं? सतो प्रधान बनना है। सो तो बाबा के तो याद की यात्रा के सिवाय बन ही नहीं सकते हैं। और उसके लिए सबसे अच्छा समय है सुबह। सुबह बाबा बच्चों को कोशिश करते हैं, खींचते हैं, लेकिन वो नंबरवार तो है ना, हम सब तो नंबरवारी कशिश होती है। और इतनी बाबा कोशिश करते हैं कि पुरानी दुनिया को भुला देते हैं। लेकिन बाबा कहते वो तो सुबह की बात है, लेकिन सवाल है पूरे दिन का कि तुम पूरा दिन कितना याद करते हो। वो तो सुबह घंटा आधा घंटा याद किया, ठीक है, लेकिन अपने दिल से पूछो सारा दिन क्या किया। तुम अपनी याद का चार्ट लिखो। तो बाबा कहते हैं जब लिखने को कहता हूँ तो कोई राइट लिखते हैं, कोई रॉन्ग लिख देते हैं, सत्य नहीं लिखते हैं। और दूसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा अपने को ठगना नहीं है। ऐसे लिख दिया कि हाँ हम याद में थे। बाबा कहते देह के सब धर्म भूल जाने चाहिए, देह का भान बिल्कुल निकल जाना चाहिए। सचमुच चेक करो मुझे बाबा की याद आती है या नहीं आती है। अपना सच्चा पोता मिल देखो, जैसे आशिक माशुक होते हैं, कैसे एक दो के प्यार में डूबे रहते हैं, तो ऐसे बाबा कहते तुम्हारा ये रूहानी प्यार है, तुम भी बाबा के प्यार में डूबे रहो। तो फिर ये भी देखना है साथ साथ कि हमारे अंदर कितने दैवी गुण भी आ रहे हैं और कितनी हम बाबा की सेवा भी करते हैं, कितनी औरों को याद भी दिलाते हैं। जितना स्वयं आत्मा स्वच्छ बनती जाएगी, कट उतरती जाएगी, उतना वो सेवा भी करेगी, औरों को बाबा की याद भी दिलाएगी। और तीसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि विश्व का मालिक बनना कोई मासी का घर नहीं है, माना इतना इजी टास्क नहीं है, मेहनत का काम है। तो कई बच्चे मियाँ मिट्ठू बने रहते हैं, अपना चार्ट कहते बहुत अच्छा है, बाबा कहते ऐसे नहीं, ये देखो सचमुच हमने आप समान कितनों को बनाया। यदि चार्ट अच्छा है तो औरों को आप समान बनाएंगे और आत्मा की कट निकलेगी, आत्मा हल्की होती जाएगी। बाबा कहते जो करेगा सो पाएगा, नहीं करेगा पुरुषार्थ तो पछताएगा। बाबा कहते फिर देखना भी है हमारा पूरा दिन भर करेक्टर कैसा रहा, हमने किसी को दुख तो नहीं दिया, फालतू बातें तो नहीं की। अपना चार्ट अच्छी तरह से देखना, अपना करेक्टर सुधारना है ना, तो सूक्ष्म चेकिंग करनी पड़े। चौथा पॉइंट है, बाबा कहते सवेरे सवेरे बाबा बच्चों को जास्ती कशिश करते हैं, क्योंकि बाबा चुंबक है, एवर प्योर है, बच्चों को खींचते हैं। जो बहुत लवली बच्चे होते हैं उनको बहुत जोर से खींचता हूँ। तो बाबा कहते फिर तुम बच्चों को याद के बल से ही विकर्म विनाश करने हैं ना, तो बहुत महीन चेकिंग करो, क्योंकि जो याद है इसके लिए बाबा कहते कि याद में रहना माना तलवार की धार पर चलना। तलवार की धार क्यों कहा बाबा ने याद को? क्योंकि बाबा कहते इसी से ही पाप कटते हैं, इस तलवार की धार से ही पाप कटते हैं। और दूसरा कहे तलवार की धार पे चलने का अर्थ ये भी कि याद में रहना भी काफ़ी मुश्किल काम है, मेहनत का काम है, अटेंशन का काम है। तो बाबा कहते ये बहुत नाजुक रास्ता है, बाप की याद में निरंतर रहना। तो अपनी पूरी इसमें मेहनत करनी है। बाबा सिंपल सा एग्जाम्पल देते हैं कि बच्चे देखो, जैसे आशिक माशुक होते हैं उनको तो मेहनत नहीं लगती ना, तो इसलिए ये अपने आप को समझो कि हम आत्मा जिसकी आधा कल्प से आशिक थी वो माशूक हमारे सामने खड़ा है। तो बहुत प्यार से याद करना है और चार्ट भी सबको जरूर रखना है। पांचवा पॉइंट है, बाबा ने कहा ये नॉलेज बहुत सिंपल है, लेकिन नॉलेज सुनाते समय, ज्ञान सुनाते समय आपका जो मिजाज है बहुत मीठा होना चाहिए, जुबान बहुत मीठी होनी चाहिए, तब दूसरों को ज्ञान सुनाना है। तो बाबा कहती कि हर आत्मा को जो ज्ञान मिलता है उसके पीछे भी आत्मा के कर्मों का हिसाब किताब होता है। जैसे किसने जास्ती भक्ति की है तो उनको जल्दी ज्ञान मिलेगा और जल्दी समझ आएगा और ज्ञान की गहराई में भी जाएंगे और वो क्या करेंगे, ज्ञान की पॉइंट्स का मंथन करेंगे, अलग से लिखेंगे और उनकी वैल्यू को समझेंगे। फिर औरों को समझाने के लिए भाषण में भी पॉइंट्स को ऐड करते जाएंगे और अपने ऊपर खूब नज़र रखेंगे पुरुषार्थ के अनुसार कि हमारा चार्ट कितना अच्छा है। छठा पॉइंट है, बाबा कहते बहुत थोड़े बच्चे हैं जो सरलता से चलते हैं, सरल चित्त हैं और सर्विस करने बिगर रहते नहीं हैं, बहुत मेहनत करते हैं।
तो बाबा भी हम बच्चों को राय देते हैं कि बच्चे धंधा दोरी आदि करो, परंतु डायरी में नोट करते रहो, याद का चार्ट, और डायरी अपनी पॉकेट में रखो। और सबसे जास्ती तुमको नोट करना चाहिए, क्योंकि तुमको नंबर वन में यदि आना है तो नोट करो, अलबेले तो नहीं रहे, मियाँ मिट्ठू तो नहीं बने, कहीं माया ने हमारे को घूसा तो नहीं मारा, है ना। बाबा कहते कोर्टों में कोई ऐसा निकलता है जो अपने आप को नंबर वन में लाने के लिए पूरा पुरुषार्थ करता है। बाबा ने ब्रह्मा बाबा का एग्जाम्पल भी दिया कि ब्रह्मा बाबा जैसे दो बजे उठते थे, फिर मंथन करते थे, लिखते थे, फिर बच्चों को सुनाते थे। तो बाबा ने कितनी मेहनत की, तो हम बच्चों को भी ऐसे बहुत मेहनत करनी है। सातवां पॉइंट है, बाबा कहते कि ड्रामा को याद रखना है, ड्रामा को। तो इससे क्या होगा, हमारी अवस्था अड़ोल रहेगी, अचल रहेगी, स्थैर्य रहेगी। तूफान तो आते रहेंगे, तो बाबा कहते कोई बात नहीं, जैसे कोई तूफान आता है बाबा को सच सच बताना है। कईयों को स्वप्न भी ढेर आते हैं, स्वप्न के द्वारा भी माया तंग करती है, तो बाबा को सच सच बताना चाहिए। बाबा कहते कईयों को तो बहुत माया थका देती है, क्योंकि मंजिल बहुत भारी है, घड़ी घड़ी याद भुला देती है। तो बाबा कहते जितना अंदर में बाबा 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 ऐसे महिमा गाते रहेंगे तो बाबा भी कशिश करेंगे, बच्चों को रिफ्रेश करेंगे। तो बाबा फिर से कहते हैं बच्चे गफलत नहीं करनी है। बाबा हर एक बच्चे को देखते रहते हैं कि कितना पुरुषार्थ करते हैं, कितना खुश रहते हैं, कितना बाबा के सामने अन्य आत्माओं को आप समान बनाकर लाते हैं, और कितना उनको दुनिया भूली हुई है, देह और देह की दुनिया। ये भी बाबा सब हम बच्चों की चेकिंग करते रहते हैं। तो बाबा कहते अवस्था बड़ी मीठी अलौकिक होनी चाहिए, जो एकदम बाबा के प्रेम में डूब जाएं और प्रेम में आंसू आएं। आठवां पॉइंट है, बाबा ने कहा बच्चे संगम युग का जो विशेष वरदान तुमको मिला है वो है संतुष्टता का। संगम युग के लिए गायन है, क्या गायन है? अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। क्योंकि जब बाबा हमें मिल जाते हैं तो हमें क्या लगता है कि जो पाना था सो पा लिया। अंतर मन को जो सुख मिलता है बाबा से, जो सुकून मिलता है बाबा से, जो प्रेम मिलता है, उसमें आत्मा इतना खो जाती है कि उसको किसी बाहरी दुनिया के वस्तुओं की आकर्षण ही नहीं रहती है। अपने अंदर में आत्मा क्या फील करती है? एकदम संतुष्ट हूँ, भरपूर हूँ, सर्व प्राप्ति संपन्न हूँ। तो जो सर्व प्राप्ति संपन्न आत्माएं होंगी वो कभी असंतुष्ट नहीं होंगी। तो बाबा कहते यही तुम बच्चों को संगम युग का वरदान है। इसलिए जितना जितना हम स्मृति स्वरूप रहेंगे अपनी प्राप्तियों के प्रति, उतना ही हम संतुष्टता का अनुभव करेंगे। ओम शांति।